जून माह के अंतिम सप्ताह से ताजनगरी में मानसून सक्रिय हो गया है। मानसून के मौसम में पर्यावरणविद चंद्रशेखर शर्मा ने शहर में पर्यावरण की रक्षा के लिए जगह जगह फलदार और ऑक्सीजन देने वाले पौधे लगाने की अपील की है। उत्तर भारत के विभिन्न राज्यों के साथ ताजनगरी में जून माह के अंतिम सप्ताह में मानसून सक्रिय हो गया है। पर्यावरणविद चंद्रशेखर शर्मा ने कहा कि यह मौसम पौधे लगाने के लिए मुफीद समय है। इस मौसम में हम सभी लोगों को पर्यावरण रक्षा के लिए फलदार और ऑक्सीजन देने वाले पौधे लगाने चाहिए।
मानसून इस बार समय से आ गया है और हम शहरवासियों की ये जिम्मेदारी बनती है कि जो पर्यावरण दूषित हो रहा है, प्रदूषित हो रहा है, उसको बचाने के लिए हर व्यक्ति एक वृक्ष लगाने का प्रण ले और वृक्ष भी वो लगाएँ जो पर्यावरण को सुरक्षित करने में, ऑक्सीजन ज़्यादा प्रोड्यूस करने में सहायक हों और पक्षियों को भी आवास मिले और छाएँ भी मिले। ऐसा कुछ करने से तो जो पौधे नर्सरी में इस बार जो मालूम पड़ा है कि लोगों ने पनपाए हैं सरकारी नर्सरियों में, तो वो भी मोहल्ले दर मोहल्ले जा कर के उनको बांटेंगे तभी वो मिल पाएंगे। जब तक समाज की जिम्मेदारी नहीं दी जाएगी, समाज को इन्वॉल्व नहीं करेगी गवर्नमेंट मशीनरी, तब तक ये प्रयोग सफल नहीं हो पाएगा। यूँ तो हर साल पौधे लगते हैं, एक करोड़ लगे, दो करोड़ लगे, बाद में आपने देखा होगा उसमें से एक लाख या एक हज़ार भी नहीं बचते हैं। तो बचाने के लिए सभी को इन्वॉल्व करना चाहिए और पर्याप्त इस मौका है, अच्छा समय है, मानसून समय से है।
पर्यावरणविद चंद्रशेखर शर्मा ने कहा कि इस मौसम में आंधी भी बहुत आती है। अगर रोड साइड लगे वर्षों पुराने पेड़ों की समय से छटाई हो जाए तो इन पेड़ों को आंधी में टूटने से बचाया जा सकता है।
इमली है, सहतूत है, ये तो फल वाले में आता है। खिन्नी भी लग सकती है, जो आगरे में पहले बहुत से होती थी। जामुन है, अमरूद है, इससे कि बंदर का प्रकोप भी कम होगा और पक्षियों को आवास मिलेगा, भोजन भी मिलेगा। और ये पीपल, पाखर, बरगद, गूलर, इस तरीके के पौधे जो ऑक्सीजन ज़्यादा दें और तमाम कदम हैं, ये पेड़ हैं लगाए जा सकते हैं। अमलतास भी है इसमें और उसके फूल वाले भी हैं जो झाड़ी बुश बनाते हैं। बोगनविलिया है, आगरा के लिए मुफीद है, वो भी लगाई जा सकती है। तो मेरा सभी शहरवासियों से अनुरोध है इस काम को एक प्रायोरिटी बेस पे लें।
मानसून के मौसम में गुलाब, गुलदाउदी जैसे पौधों के लिए उपयुक्त नहीं होता। इस मौसम में पीस लिली, स्पाइडर जैसे पौधे लगाए जा सकते हैं। SEA NEWS के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।